सौरभ, आपने ऐसा आखिर क्या पूछ लिया था जिससे बृजभूषण शरण सिंह इतना असहज हो गए? उन्होंने ही एफिडेविट को कोट किया और फिर वो ये कह रहे हैं कि उकसाया गया इसलिए उन्होंने कोट कर दिया। आपने जो आरोप लगे थे उन्हीं के तो जवाब मांगे थे, तो फिर इतनी असहजता क्यों?
देखिए, आपने देखा कि बृजभूषण शरण सिंह इंटरव्यू छोड़कर कैसे भागे हैं और वो और कुछ नहीं पूछा गया उनसे। ये इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन कमेटी का जो को जो एफिडेविट दिया गया है, उस एफिडेविट का पन्ना नंबर तीन है, पॉइंट नंबर चार, जिसमें एक महिला खिलाड़ी ने, जो कि ओलंपियन खिलाड़ी हैं, उन्होंने बताया है कि कैसे तुर्की में ओलंपिक क्वालिफिकेशन के वक्त उनके साथ बदसलूकी की बृजभूषण शरण सिंह ने। इस आरोप का बृजभूषण शरण सिंह जवाब दे सकते थे, जैसा कि वो देते आए हैं। ऐसा तो नहीं कि वो पहला कोई इंटरव्यू दे रहे थे। इस आरोप का जवाब वो दे सकते थे कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया, जो कि वो बताते हैं कि वो निर्दोष है, तो वो कह देते कि ये सरासर गलत है। लेकिन उन्होंने ये कहने के बजाय वो इतना बौखला गए सुनते ही। केवल मैंने ये कहा कि तुर्की, मैं आपके सामने एक आरोप कोट कर रहा हूं कि तुर्की में एक महिला खिलाड़ी ने आरोप लगाया कि तुर्की में 2015 में आपने उनके साथ बदसलूकी की। ये सुनते हुए उन्होंने कहा आप जज नहीं है, आप सुप्रीम कोर्ट नहीं है, आप नहीं कोर्ट कर सकते, आप नहीं बोल सकते। जबकि इससे पहले वो खुद इसी जांच कमेटी के सामने एक महिला खिलाड़ी ने क्या कहा है एफिडेविट के अंदर नाम लेकर के, तो वो नाम ले, वो एफिडेविट कोट करें तो उचित है। हम उसी कमेटी के सामने एक महिला खिलाड़ी का, क्योंकि हम जिम्मेदार जिम्मेदारी से कह बात कर रहे हैं, हम नाम नहीं ले सकते। एक सेक्सुअल ऑफेंस की कंप्लेंट है, आप किसी महिला का नाम उजागर नहीं कर सकते। तो मेरे पास इसमें नाम होते हुए भी नाम नहीं बता सकता, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन कंप्लेंट में क्या उनके ऊपर आरोप लगाया गया, मैं आरोप पढ़ रहा हूं, और वो वो नाम वो आरोप शुरू होते ही उखड़ गए। और उसके बाद फिर आपने देखा कि उन्होंने बस इल्जाम लगाना शुरू कर दिया हमारे ऊपर, और फिर अंत में उन्होंने अपने आंसर पीस निकाला और इंटरव्यू छोड़कर चले गए। और ये कह के गए कि कैमरा हटाइए, इनके नाम नोट कर लीजिए, इनको दोबारा आने मत दीजिएगा। तो बृजभूषण शरण सिंह किस बात से इतने डिफेंसिव हैं, किस बात से आखिर वो इतने नाराज हो गए, उखड़ गए, बल्कि ये कहना पड़ेगा कि क्यों इतने नेगेटिव हो गए, किस बात से इतने बैकफुट पर आ गए कि उनको इंटरव्यू छोड़ करके भागना पड़ा। तो एक बार फिर से जरा आपको हम इंटरव्यू का वो हिस्सा दिखाते हैं जब वो ये इंटरव्यू छोड़ करके भागे और ये बोले कि इनके नाम नोट करो, इनको दोबारा आने मत देना।
आप सुप्रीम कोर्ट नहीं है, आप सुप्रीम कोर्ट नहीं है, आप अदालत नहीं है। आ, आप आप मैं आपसे कहना चाह मैं आपसे कहना चाहता हूं कि उन्होंने उस हरसमेंट जो कमेटी बनी थी उसके जांच रिपोर्ट का इंतजार क्यों नहीं किया। मैं मेरी एक बात सुन लीजिए, आप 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 सुप्रीम कोर्ट नहीं है, आप सुप्रीम कोर्ट नहीं है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि दिल्ली पुलिस की जो भी रिपोर्ट आएगी, दिल्ली पुलिस की जो भी दिल्ली, दिल्ली पुलिस की जो भी रिपोर्ट आएगी, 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 उसका मैं सामना करने के लिए तैयार हूं। दिल्ली पुलिस की रिपोर्ट को जो भी आएगी उसके सामना करने के तैयार हूं। अब आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि आप जज ना बने। वो लोग तो जज बन गई हैं, वो लोग तो जज बन गई हैं, जज बन करके बैठी हैं, और कम से कम जो है मीडिया जज ना बने। एक ओलंपियन जेल में भी है, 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 रोकिए उनको, एक ओलंपियन जेल में भी है, एक ओलंपियन जेल में भी है, डबल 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 मेडल है उसके पास। ओलंपियन होने का सर्टिफिकेट नहीं मिल जाता कि आप झूठ नहीं बोलते। ओलंपियन होने से आपको यह सर्टिफिकेट नहीं मिल जाता कि आप झूठ नहीं बोलते। आप, आप हटाइए अपना दुकान, ये कैमरा बंद करिए, पहले कैमरा बंद करिए, कैमरा बंद करिए, रुक जाओ यार, बंद करिए, जाइए। है इनका नोट करो, इनको दोबारा मत आने दीजिएगा। जजमेंट करने लगते हैं बैठ करके, क्या यार कोर्ट करते हैं। जाइए जाइए, दुकान हटाइए।
आपने देखा बात करने का तरीका बृजभूषण शरण सिंह का। बंद कीजिए अपनी दुकान, कैमरा हटाइए, नोट कीजिए इनका नाम, दोबारा मत आने दीजिएगा इनको। ये जज बन जाते हैं, जजमेंट पास कर रहे हैं। क्या जजमेंट पास कर रहे हैं? कोई पूछे बृजभूषण शरण सिंह से क्या जजमेंट आखिर मीडिया पास कर रहा है उनके ऊपर? देश के अंदर पॉक्सो का एक्ट किसी के ऊपर भी लगे, सुप्रीम कोर्ट में मैटर गया हुआ है, पुलिस देर नहीं लगाती गिरफ्तारी करते हुए। सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस कह रही है हम पहले जांच करना चाहते हैं, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करना चाहते हैं, वो चल रही है, कोई उससे इनकार नहीं कर रहा है। सब कह रहे हैं कि चलिए पुलिस अपना काम कर रही है, कानून अपना काम कर रहा है। हालांकि जो ज-, जो, अ, jantar-mantar पर पहलवान बैठे हैं वो कह रहे हैं कि भाई किस बात का इंतजार है गिरफ्तारी का, उनकी तो एफआईआर भी दो दिन के बाद नोट, अ, दर्ज हुई है जब सुप्रीम कोर्ट ने मैटर गया है। फिर भी आज भी केवल आरोपों पर सफाई मांगी जा रही है बृजभूषण शरण सिंह से, और आप उनका रवैया देख रहे हैं। मैं आपको फिर आरोप जो लगे हुए हैं वो, वो मैं बताना चाहता हूं, ये जानने चाहिए क्योंकि इनका जवाब बृजभूषण शरण सिंह ने तो नहीं दिया है। तो इस जांच कमेटी में एक लेडी रेसलर की शिकायत यह है कि 2015 में टर्की ओलंपिक क्वालिफिकेशंस में डिनर के वक्त डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष जो हैं वो वहां पहुंचते हैं, जब वो एक, अ, अपने साइकोलॉजिस्ट और चार और कलीग्स के साथ मौजूद हो, मौजूद होती हैं, उनको जबरदस्ती छूने लगते हैं, उनकी छाती पर, चेस्ट पर वो हाथ रखते हैं। ये बृजभूषण शरण सिंह के लिए कह रही है एक, अ, महिला रेसलर, ओलंपियन रेसलर, और फिर वो आगे कहती हैं कि अपना हाथ नीचे मेरे पेट तक ले आए वो। तो ये शिकायत देखिए वो कह रही हैं, मैं अंग्रेजी में पढ़ दूं अगर। Uh, in 2015, I had traveled with the Indian contingent to Turkey for Olympic qualification. One day during dinner, while I was accompanied by my psychologist and four other colleagues, the president approached me. President, matlab WFI ke president, Brij Bhushan Sharan Singh. To my utter shock and surprise, he, without any consent or information, placed his hand on my chest to grope me. मेरी छाती पर हाथ रखा. Then slid it down to my stomach and again moved his hand upwards to my chest. ये आरोप है।
अब सोचिए कैसे हम किसी का नाम उजागर कर सकते हैं। वो तो नाम लेकर के किसी महिला खिलाड़ी को, को एम्बैरेस करने के लिए बृजभूषण शरण सिंह नाम लेकर के बातें कर रहे थे, लेकिन ये आरोप लगे हुए हैं और ये सारे के सारे जो आरोप हैं ये एफिडेविट में लगाए हैं महिला खिलाड़ी ने। और इसके अलावा और शिकायतें हैं, आपको मैं बताता हूं। इसके अलावा इसी एफिडेविट के पन्ना नंबर सात पर, पन्ना नंबर सात पर जो दूसरा आरोप है उसको शुरुआत से चलाइए जरा। जो आरोप नंबर दूस-, दूसरा है कि जी कि डब्ल्यूएफआई अध्यक्ष के दफ्तर के अंदर मैं अकेली बैठी हुई थी, मैं उनसे दूर एक सोफे पर बैठी हुई थी। ये अब बृजभूषण शरण सिंह के दफ्तर की बात हो रही है। वो मुझसे थोड़ी दूर एक कुर्सी पर बैठे थे, यानी महिला रेसलर है वो सोफे पर थी, बृजभूषण शरण सिंह दूसरे अपनी कुर्सी पर बैठे थे। कुछ मिनट बाद वो मेरे बगल में आकर के बैठ गए, महिला रेसलर के बगल में आकर के बैठ गए और मुझे गलत तरीके से टच करने लगे, गलत तरीके से मुझे छूने लगे। वो मेरी हथेली, घुटने, जांग और कंधे पर मुझे टच करने लगे, मुझे छूने लगे। मेरी मर्जी के बिना मुझे गले लगाने की कोशिश की उन्होंने। तो ये आरोप जो है आप देख रहे हैं कि ये आरोप एक महिला खिलाड़ी ने लगाया है बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर, और इनके जवाब, जवाब देने की बजाय बृजभूषण शरण सिंह जब सवाल पूछे गए तो बिलबिलाकर इंटरव्यू छोड़ करके वो भाग गया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।